नमस्कार जोहार, मैं याचना जायसवाल, आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की झारखंड की तमाम बड़ी खबरों को।
रामगढ़ में रफ्तार का कहर, कार ने बाइक को मारी टक्कर, दो युवकों की मौत। रामगढ़ में फिर दिखा रफ्तार का कहर। आज सुबह मांडू थाना क्षेत्र के एनएच तैंतीस अंतर्गत रिलायंस पेट्रोल पंप के पास का है, जहां कार ने दो बाइक सवार को टक्कर मार दी। कार से टक्कर लगने के बाद मौके पर ही दोनों बाइक सवार की मौत हो गई। पुलिस मौके पर पहुंची और कार और बाइक को जब्त कर लिया है और शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। बताया जाता है कि दोनों युवक जोड़ा कम बीस माइल के रहने वाले हैं। हजारीबाग में लगी भीषण आग, छह साल की बच्ची की मौत, चार झुलसे। झारखंड के हजारीबाग शहर में भीषण आग लगने से छह साल की एक बच्ची की जलकर मौत हो गई है, जबकि चार अन्य गंभीर रूप से झुलस गए हैं। पुलिस ने मंगलवार को यह जानकारी दी। पुलिस ने बताया कि यह घटना मालवीय मार्ग पर एक व्यस्त बाजार इलाके में हुई है, जहां लोगों ने सोमवार की शाम को कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर मिट्टी के दिए जलाए थे। हजारीबाग जिले के पुलिस अधीक्षक मनोज रतन चौथे ने घटना के बारे में बताया कि आग बाजार क्षेत्र में एक निजी आवास में लगी और यह तेजी से आसपास की इमारतों में फैल गई। हालांकि पाँच घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया गया है। एसपी ने बताया कि आग की चपेट में आने से अन्नू नाम की छह साल की बच्ची की मौत हो गई और चार लोग गंभीर रूप से झुलस गए हैं। पुलिस अधिकारी ने बताया कि घायलों का एक निजी अस्पताल में इलाज चल रहा है तथा उनकी हालत गंभीर बताई जा रही है। पुलिस ने बताया कि आग लगने की वजह की जांच की जा रही है। खूंटी में दो युवकों का शव जंगल से बरामद। खूंटी के मुरहू थाना क्षेत्र अंतर्गत खंटगा गांव के पास स्थित जंगल से पुलिस ने दो युवकों का शव बरामद किया है। मृतकों की पहचान सेवैयन हपतगड़ा और पांडा बोदरा के रूप में की गई है। दोनों का शव जंगल में एक ही जगह पर गड़ा हुआ था। अब तक मिली जानकारी के अनुसार दोनों की हत्या अक्टूबर माह में ही कर दी गई थी। झारखंड में कल तक बारिश का पूर्वानुमान, वज्रपात भी होगा, बढ़ेगी ठिठुरन। रांची समेत पूरे झारखंड के ठंड पांव पसार चुका है। हालांकि अभी कपकपी वाली ठंड शुरू नहीं हुई है, लेकिन बादल छटते ही कड़ाके की ठंड अपना असर दिखाना शुरू कर देगी। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से झारखंड के कई हिस्सों में आज मंगलवार तक और बुधवार को बारिश हो सकती है। उन्होंने बताया कि मध्य भाग के रांची समेत कई जिलों में बुधवार को बारिश हो सकती है। इसके बाद दो से तीन दिनों तक हल्के बादल छाए रहेंगे। विभाग के अनुसार पश्चिमी हिस्से यानी पलामू, गढ़वा, लातेहार और लोहरदगा, मध्य हिस्से यानी रामगढ़, रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी और उत्तरी पूर्वी हिस्से यानी देवघर, दुमका, धनबाद, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहेबगंज में कहीं-कहीं हल्के व मध्यम दर्जे की वर्षा होने की संभावना है। मौसम विभाग ने बताया कि पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से पुरवैया हवा भी चलेगी। करीब एक सप्ताह तक बादल छाए रह सकते हैं। बादल छाए रहने के कारण न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी होगी। मौसम विज्ञान केंद्र रांची द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार इस दौरान कहीं-कहीं मेघ गर्जन के साथ वज्रपात की भी संभावना है और इसे लेकर येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर के अपडेट मिलते रहे। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। दूसरे समन के बाद ईडी ऑफिस पहुंचे साहिबगंज एसपी, ईडी के गवाहों को भड़काने का है आरोप, सवालों का देंगे जवाब। साहिबगंज एसपी नौशाद आलम ईडी की ओर से दूसरा समन भेजे जाने के बाद आज क्षेत्रीय कार्यालय पहुंचे हैं। ईडी के अधिकारी उनसे जवाब तलब शुरू कर दिए हैं। उन पर गवाहों को भड़काने का आरोप लगाया गया है। इसी वजह से ईडी ने उन्हें समन भेज बुलाया था। पहली बार भेजे गए समन में उन्हें 22 नवंबर को हाजिर होने को कहा गया था, लेकिन वे नहीं पहुंचे थे। उन्होंने ईडी से समय की मांग की थी। 22 नवंबर को ईडी ने दूसरा समन जारी किया और 28 नवंबर को हाजिर होने को कहा था। साहिबगंज में अवैध खनन के मामले में ईडी ने विजय हांसदा को अपना गवाह बनाया था। उसने ईडी को दिए गए अपने बयान में साहिबगंज में हो रहे अवैध खनन के मामले में पंकज मिश्रा की भूमिका की विस्तृत जानकारी दी थी। उसने खुद भी नींबू पहाड़ पर हो रहे अवैध खनन के मामले में एक प्राथमिकी दर्ज कराई थी। साथ ही जेल में रहने के दौरान ही नींबू पहाड़ प्रकरण में पुलिस जांच पर संदेह जताते हुए मामले में स्वतंत्र एजेंसी से जांच करने के लिए हाईकोर्ट में याचिका दायर की थी, लेकिन जमानत मिलने के बाद उसने हाईकोर्ट में आईए दाखिल कर पिटीशन को वापस लेने की मांग की है। पलामू के केंद्रीय कारा में सजा काट रहे माओवादी की रांची में इलाज के दौरान मौत, कई बीमारियों से था पीड़ित। झारखंड के पलामू केंद्रीय कारागार में सजा काट रहे एक माओवादी की अस्पताल में इलाज के दौरान मौत हो गई। ये जानकारी मंगलवार को एक पुलिस अधिकारी ने दी है। अधिकारी ने बताया कि तृतीय सम्मेलन प्रस्तुति समिति टीएसपीसी का स्वयंभू कमांडर किसलय सिंह पिछले दो वर्षों से पलामू केंद्रीय कारागार में सजा काट रहा था। टीपीएसपीसी भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी माओवादी से टूटकर बना एक संगठन है। पलामू जिले के मनातू थाना प्रभारी कमलेश कुमार ने बताया कि सिंह उच्च रक्तचाप और अन्य बीमारी से पीड़ित था। जेल प्रशासन ने उसे बेहतर इलाज के लिए रांची के Rajendra institute of medical science RIMS refer कर दिया था। इलाज के दौरान सोमवार शाम उसकी मौत हो गई। बता दें कि किसलय सिंह पर प्रतिबंधित नक्सली दे संगठन तृतीय सम्मेलन प्रस्तुति कमेटी का सदस्य था। उसके ऊपर लिए कई हिंसक घटनाओं को अंजाम देने का भी आरोप था। मिली जानकारी के अनुसार किसलय सिंह को जेल से बाहर निकलने के बाद टीएसपीसी का एरिया कमांडर बनाया जाना था। मनातू थाना प्रभारी कमलेश कुमार ने बताया कि किसलय का संबंध टीएसपीसी से रहा है, जबकि कई अन्य आपराधिक घटनाओं का भी आरोपी रहा है। दिसंबर में निकलेगा लाइब्रेरी के लिए टेंडर। एसटी छात्र प्रतियोगी परीक्षा में सफल हो, इसके लिए सरकार 523 छात्रावासों में खोलेगी लाइब्रेरी।
राज्य के अनुसूचित जनजाति वर्ग के छात्र विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में सफल हों, इसके लिए 523 छात्रावासों में लाइब्रेरी बनाने का प्रस्ताव सरकार ने तैयार किया है। प्रस्तावित लाइब्रेरी में सामान्य ज्ञान की पुस्तकों के अलावा यूपीएससी, जेपीएससी समेत तृतीय वर्ग की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए आवश्यक अधिकतर पुस्तकें रखी जाएंगी। कल्याण विभाग के इस प्रस्ताव पर विभागीय मंत्री चंपाई सोरेन ने अपनी सहमति दे दी है। इसके लिए दिसंबर के दूसरे सप्ताह में टेंडर निकलेगा। टेंडर बनाने का प्रोसेस शुरू हो चुका है। इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करने और पुस्तकों की खरीद पर करीब 20 करोड़ रुपए खर्च होने का अनुमान है। जनजातीय छात्रों के संगठन ने हाल के दिनों में कल्याण विभाग से प्रतियोगी परीक्षाओं की पुस्तकें उपलब्ध कराने का आग्रह किया था। इसी आधार पर विभाग ने यह निर्णय लिया है। पुस्तकालयों में हाई स्कूल और कॉलेजों के पाठ्यक्रम के अनुसार विभिन्न विषयों की पुस्तकें भी होंगी। मिली जानकारी के अनुसार एक पुस्तकालय पर 20 से 30 लाख रुपए तक खर्च किए जाएंगे। 28 दिसंबर को सीएम आवास घेरेंगे पारा टीचर, वेतनमान सहित ये है मांग। झारखंड के पारा शिक्षक 28 दिसंबर को अपनी मांगों को लेकर सीएम आवास का घेराव करेंगे। इसके पहले 19 दिसंबर को पारा शिक्षक विधानसभा घेरेंगे। उक्त फैसले सोमवार को हुए झारखंड सहायक अध्यापक संघर्ष मोर्चा की राज्य स्तरीय बैठक में लिया गया। बैठक में आंदोलन की रणनीति बनाई गई। इसके साथ ही मांगों पर भी चर्चा की गई। बता दें कि पारा शिक्षकों की मांग है कि उन्हें जल्द से जल्द वेतनमान किया जाए, आकलन उत्तीर्ण सीटेट व जेटेट के समतुल्य लाभ, सहायक आचार्य शिक्षक नियुक्ति में विभिन्न त्रुटियों का संशोधन किया जाए। इसके साथ ही 2018 को भाजपा सरकार द्वारा सहायक अध्यापक एवं परिजनों पर रांची एवं राज्य के विभिन्न मुकदमा वापस लेने, झारखंड अध्यापक सेवा शर्त नियमावली में संशोधन कर अनुकंपा ईपीएफ का लाभ शहरी क्षेत्र में चार फीसदी वार्षिक वृद्धि की मांग है। टेट पास पारा शिक्षक अब आर पार के मोड में दिख रहे हैं। जानकारी के मुताबिक 16 दिसंबर 2023 को पूरे झारखंड के टेट पास सहायक अध्यापक ट्विटर अभियान के माध्यम से अपनी मांगों को लेकर मुख्यमंत्री को ध्यान अपनी ओर लाने की कोशिश करेंगे। वहीं विधानसभा के शीतकालीन सत्र के दौरान विधानसभा का भी घेराव करेंगे। बता दें कि राज्य में टेट पास चौदह हजार बयालीस सहायक अध्यापकों का आरोप है कि राज्य सरकार ने उन्हें वेतनमान देने का वादा किया था, लेकिन सरकार ने उन्हें पारा शिक्षक से सहायक अध्यापक तो बना दिया, लेकिन वेतनमान नहीं दिया। चुटिया पावर हाउस के पास ओवरब्रिज बनाने के लिए फिर हो रहा सर्वे, पंद्रह दिन में भेज दी जाएगी रिपोर्ट। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव के आदेश के बाद रांची रेल डिवीजन ने चुटिया पावर हाउस रेल फाटक पर आरओबी निर्माण के लिए कवायद तेज कर दी है। इंजीनियरिंग विभाग के अधिकारी ने बताया कि सर्वे का काम शुरू कर दिया गया है। इसमें हर पहलू पर अध्ययन किया जा रहा है। पूर्व में हुए सर्वे में आरओबी निर्माण को लेकर 155 घर टूटने वाले थे, लेकिन फिर दोबारा सर्वे में पाया गया कि 25 घर ही टूटने वाले हैं। अब अभियंताओं की कोशिश है कि एक भी घर नहीं टूटे और आरओबी का निर्माण हो। अधिकारी ने यह बताया कि रेल मंत्री के आदेश के अनुसार 15 दिनों में रिपोर्ट भेज दी जाएगी।
बासुकीनाथ पूजा करने जा रहे दो युवकों की सड़क हादसे में हुई मौत। गोड्डा में सड़क हादसे में दो लोगों की मौत हो गई है। घटना गोड्डा हंसडीहा मार्ग पर पांडु बथान नया समाहरणालय मोड़ के पास की है। मृतक मुफस्सिल थाना क्षेत्र के मछिया सिमरडा गांव के रहने वाले बताए जाते हैं। मृतकों के नाम संटू मंडल चौंतीस वर्षीय व प्रदीप कुमार शाह छत्तीस वर्षीय उर्फ प्रदीप मंडल है। दोनों एक ही बाइक पर सवार होकर बाबा बासुकीनाथ धाम पूजा करने जा रहे थे। संटू मंडल प्रत्येक सोमवार को बासुकीनाथ धाम पूजा करने जाता था। इस बार भी वह जा रहा था। तकरीबन सुबह साढ़े तीन बजे घर से निकला था। पांडु बथान के समीप घटना सुबह चार बजकर पंद्रह मिनट के आसपास की बताई जाती है। संटू मंडल की मौत दुर्घटना के तुरंत बाद हो गई, जबकि प्रदीप कुमार शाह की मौत थोड़ी देर बाद हुई। दोनों के सिर में गंभीर चोट है। संभवतः कार से धक्का लगने के बाद दोनों नगर थाना की पुलिस के बैरियर से भी टकरा गए, जिसके कारण सिर आदि में गंभीर चोटें लगी हैं और दोनों ने घटनास्थल पर ही दम तोड़ दिया। पुलिस द्वारा कार को भी जब्त कर लिया गया है। जब्त कार का नंबर जे एच एक सात Z six seven two seven है। कार का हिस्सा भी बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया है। कार बारात से लौट रही थी, तभी हादसा हुआ है। शव को पुलिस प्रशासन व गांव के लोगों की मदद से सदर अस्पताल लाया गया, जहां पोस्टमार्टम करा दिया गया है। पेट्रोल पंप के पास वाहनों में लगी आग, बड़ा हादसा टला। चाईबासा के शहीद पार्क चौक के पास जगपति राम विश्वकर्मा ऑटो वर्कशॉप में रखे चार पहिया वाहन J H zero six B three eight two five में रविवार की रात अचानक आग लग गई। इससे अफरा तफरी मच गई। कांग्रेस नेता मोहम्मद सलीम व त्रिशानु राय ने स्थानीय लोग संजय राय व राहुल महतो के साथ मिलकर आग बुझाने का प्रयास किया। आग की लपटें काफी तेज होने के कारण वर्कशॉप में रखे एक अन्य चार पहिया वाहन J H zero five A Z three nine seven में भी आंशिक रूप से क्षति पहुंची है। गौरतलब हो कि धू धू कर जल रहे चार पहिए वाहनों से महज दस कदम की दूरी पर पेट्रोल पंप है। गनीमत रही कि आग पेट्रोल पंप तक नहीं पहुंची, अन्यथा बड़ा नुकसान हो सकता था। इस दौरान जिला बीस सूत्री सदस्य सह कांग्रेस नेता त्रिशानु राय ने सुरक्षा के दृष्टिकोण से फायर ऑफिसर को जानकारी दी। इसके बाद दमकल की गाड़ी ने आग पर काबू पाया। जेबीकेएसएस के गेट जाम, आंदोलन में हिंसक झड़प, सोलह जख्मी, मामले में ईएसएल स्टील ने रखा पक्ष। चास मुफस्सिल थाना क्षेत्र में झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति व युवा संग्राम समिति ने तेरह सूत्री मांगों को लेकर सोमवार को इलेक्ट्रो स्टील वेदांता के भागाबांध मोदीडीह व सैंतालीस खाता गेट को सुबह छह बजे से जाम कर दिया। आंदोलन में भारी संख्या में आसपास के महिला, पुरुष व बच्चे शामिल थे। वहीं गेट जाम को लेकर पुलिस प्रशासन व कंपनी के निजी सुरक्षा गार्ड पहले से तैनात थे। दोपहर लगभग साढ़े बारह बजे भागाबांध गेट पर आंदोलनकारी व सुरक्षाकर्मी आमने सामने हो गए। इसी बीच पुलिस प्रशासन की उपस्थिति में कंपनी के निजी सुरक्षा गार्ड ने अचानक कुंबा।
टाड़ गांव निवासी फटीक महतो की पत्नी महिला लक्ष्मी देवी पर लाठी चार्ज कर दिया। इससे आंदोलनकारी भड़क उठे और सुरक्षाकर्मियों पर आक्रोश फूट पड़ा। दोनों तरफ से लाठी डंडा व रोड़ेबाजी जमकर हुई। इससे भगदड़ मच गई। आंदोलनकारियों का आक्रोश देख कंपनी के सुरक्षाकर्मी प्लांट की ओर भागे। लाठीचार्ज में लक्ष्मी देवी, मुंधनिया गांव निवासी दिलीप महतो व अर्जुन महतो गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। दर्जनों लोगों को मामूली चोटें आई हैं। वहीं रोड़ेबाजी, लाठी व डंडा से हमले में तेरह महिला होमगार्ड भी घायल हो गई हैं। महिला होमगार्ड कंपनी के अस्पताल में इलाजरत हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह तीस को हजारीबाग आएंगे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह दो दिवसीय दौरे पर झारखंड आएंगे। वे एक दिसंबर को बीएसएफ के हजारीबाग मेरू कैंप में राइजिंग डे समारोह में शामिल होंगे। जानकारी के मुताबिक अमित शाह तीस नवंबर की शाम साढ़े चार बजे रांची एयरपोर्ट पहुंचेंगे। यहां पाँच मिनट रुकने के बाद वे बीएसएफ के हेलीकॉप्टर से हजारीबाग मेरू कैंप के लिए रवाना हो जाएंगे। तीस नवंबर को रात्रि विश्राम व मेरू कैंप में ही करेंगे। इसके बाद अगले दिन दस से बारह बजे तक राइजिंग डे समारोह में शामिल होंगे। समारोह के बाद वे एक घंटे बीएसएफ अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे। इसके बाद दोपहर दो बजे हजारीबाग से रांची एयरपोर्ट के लिए रवाना हो जाएंगे। दोपहर के दो बजकर पैंतालीस मिनट पर वे रांची एयरपोर्ट से दिल्ली के लिए रवाना होंगे। उधर हजारीबाग में तैयारियां जोरों पर हैं। दस लाख रंगदारी मांगने में केस दर्ज। थाना क्षेत्र के रातू चट्टी निवासी गौतम गुप्ता ने बसंत गुप्ता पर जान से मारने की धमकी देकर 10 लाख रुपए रंगदारी मांगने की प्राथमिकी रातू थाना में दर्ज कराई है। मामला जमीन विवाद का है। दर्ज प्राथमिकी के अनुसार बसंत गुप्ता और गौतम गुप्ता के परिवार से जमीन विवाद को लेकर कोर्ट में मामला लंबित है। गौतम के अनुसार वह रविवार को बाइक से रांची जा रहा था। इसी बीच रिंग रोड के पास बसंत गुप्ता गाड़ी को रोककर जान से मारने की धमकी देते हुए 10 लाख रुपए की रंगदारी की मांग की है। झामुमो महासचिव का बनाया फर्जी अकाउंट। झारखंड मुक्ति मोर्चा के महासचिव विनोद पांडे का फर्जी फेसबुक अकाउंट बनाकर लोगों को परेशान किया जा रहा है। इस संबंध में महासचिव ने अरगोड़ा थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई है। महासचिव की ओर से थाने में दिए गए आवेदन में कहा गया है कि उनकी फोटो का उपयोग कर फेसबुक पर फर्जी अकाउंट खोला गया है। उस अकाउंट से मैसेज के साथ वीडियो कॉल कर लोगों को परेशान भी किया जा रहा है। उन्होंने इस पर कार्रवाई करने का आग्रह किया है। जुआ खेलते धराए चौदह पुलिस वालों को बेल, आम आदमी को जेल। रांची पुलिस का गजब कानून। रांची पुलिस लाइन में दो दिन पहले उस समय भगदड़ मच गई थी जब जुआ खेल रहे लोगों को पुलिस ने छापेमारी कर उठा लिया था।
लोगों को हिरासत में लेने के बाद जानकारी मिली कि उनमें कई पुलिसकर्मी भी हैं, जिसके बाद मामले को दबाने की भरपूर कोशिश की गई। या यूं कह लें कि आम लोगों और खास लोगों के लिए रांची में दो तरह के कानून चल रहे हैं, पुलिस वालों के लिए अलग कानून और आमजन के लिए अलग। दरअसल गोंदा थाना क्षेत्र में चल रहे जुए के अड्डे में दो दिन पहले छापेमारी कर क्यूआरटी ने 20 जुआरियों को पकड़ा था, जिसमें 14 पुलिसकर्मी भी शामिल थे, मगर इन्हें जेल भेजने के बजाय पीआर बॉन्ड पर छोड़ दिया गया। जबकि पिछले तीन माह का अगर रिकॉर्ड देखें तो विभिन्न थाना क्षेत्रों में जुए के अड्डे पर छापेमारी की गई है। इस दौरान पुलिस ने जुए के अड्डे से लाखों रुपए बरामद किए, इक्यावन से ज्यादा जुआरियों को गिरफ्तार किया। इन जुआरियों को पुलिस ने जेल भी भेजा था। वहीं गोंदा थाने ने जिन पुलिसकर्मियों को जुआ खेलते पकड़ा गया तो उन पर सिर्फ जुआ अधिनियम की धारा 11 लगाते हुए प्राथमिकी दर्ज की गई। पकड़े गए सभी लोगों को थाना से बेल मिल गया है। बता दें कि गोंदा थाने से 600 मीटर की दूरी पर मिसिर गोंदा में हर रात जुआरियों की महफिल सजती थी। दिलचस्प बात यह है कि इस महफिल की, की खबर गोंदा थाने की पुलिस को नहीं थी। बता दें कि 1 नवंबर को खेलगांव थाने की पुलिस ने लोहरा टोली से जुआ खेलते हुए 15 जुआरियों को गिरफ्तार कर जेल भेजा था। 12 नवंबर को रातू पुलिस ने 11 जुआरियों को गिरफ्तार कर जेल भेजा था। 2 नवंबर को चुटिया थाने की पुलिस ने द्वाकीपुरी से 6 जुआरियों को जुआ खेलते हुए पकड़ा और उसे जेल भेज दिया। सितंबर महीने में इटकी पुलिस 15 जुआरियों को जुआ खेलते हुए पकड़कर जेल भेजी थी। अक्टूबर माह में मुरी पुलिस ने झारखंड मोड़ से 4 जुआरियों को गिरफ्तार कर जेल भेजा था। भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ी हर घर शौचालय योजना, लोग बाहर जाने को हैं मजबूर। गुमला के रायडीह प्रखंड में सरकार की महत्वाकांक्षी योजना हर घर शौचालय भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गई है। करोड़ों रुपए सरकार ने शौचालय बनाने में खर्च किए, पर अब भी रायडीह प्रखंड की 70% जनता खुले में शौच जाने को विवश है। कहीं शौचालय बना पर उपयोगी नहीं, कहीं टंकी ढह गई, कहीं शौचालय ही ध्वस्त हो गया, तो कहीं न दरवाजा लगा और कहीं पैन ही नहीं बैठाया गया है। सरकार ने खुले में शौच को देखते हुए घर घर शौचालय बनवाया था। बारह हजार की लागत से सभी घरों में शौचालय निर्माण कराया गया था, पर रायडीह प्रखंड में शौचालय निर्माण में अनियमितता बरती गई, जिसका उदाहरण है प्रखंड के गांवों में बना शौचालय। शौचालय निर्माण में बिचौलियागिरी व ठेकेदारी प्रथा चरम सीमा पर रही। वहीं ऊपर से लेकर नीचे तक के अधिकारी से लेकर कर्मी भ्रष्टाचार में लिप्त रहे। ऐसा शौचालय बनाया गया कि आज 70% शौचालय उपयोग में ही नहीं है। कुछ पंचायत मुखिया व जलसैया ने ऐसा खेल खेला कि कुछ लोगों को इस महत्वाकांक्षी योजना से ही वंचित कर दिया। वित्त वर्ष 2024-25 के लिए सीमित संसाधनों को देखते हुए तैयार हो रहा कल्याणकारी बजट।
सीमित संसाधनों को देखते हुए वित्तीय वर्ष 2024-25 का झारखंड का वार्षिक बजट तैयार हो रहा है। वित्त विभाग के निर्देश पर राज्य के सभी विभाग बजट प्राकलन तैयार करने में जुटे हुए हैं। बजट प्रस्ताव के गठन पर राज्य सरकार की प्राथमिकताओं को ध्यान में रखकर काम करने का निर्देश अधिकारियों को दिया गया है। यह प्रयास होगा कि अधिक से अधिक जीवन और आजीविका की सुरक्षा तथा विकास को देखते हुए बजट तैयार किया जाए। विगत वर्षों में प्रारंभ की गई योजनाओं के लक्ष्यों को हासिल करने के लिए सम्यक प्रयत्न किए जाएं। इस तथ्य का ध्यान रखा जाएगा कि जिन योजनाओं ने अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर लिया है, उनके स्थान पर वर्तमान समय में प्रासंगिक योजनाएं प्रस्तावित की जाएं, जिनसे अधिकतम जन कल्याण का लक्ष्य प्राप्त किया जा सके तथा समाज के अंतिम कगार पर बैठे व्यक्ति का अधिकतम कल्याण हो पाए। मरम्मत के अभाव में रांची नगर निगम की गाड़ियां हो रही कबाड़, किराए पर हर माह खर्च कर रहा अड़तीस लाख रुपए। आम जनता के पैसों की बर्बादी कोई रांची नगर निगम से सीखे। मिसाल के तौर पर नगर निगम करोड़ों की लागत से विभिन्न कार्यों के लिए पर्याप्त संख्या में अलग अलग वाहन खरीद रखे हैं। इसके बावजूद नगर निगम को किराए पर वाहन खरीदना पड़ रहा है, जिसके लिए हर माह करीब अड़तीस लाख रुपए से ज्यादा मूल्य चुकाए जा रहे हैं। इसकी दो वजह है। पहला, जो वाहन खराब पड़े हैं उनकी मरम्मत नहीं कराई जाती है। दूसरा, कई ऐसे वाहन खरीद लिए गए हैं जिनकी उपयोगिता न के बराबर है। यानी राजधानी वासी होल्डिंग टैक्स, कचरा यूजर चार्ज, ट्रेड लाइसेंस और वाटर टैक्स समेत विभिन्न प्रकार के टैक्स के रूप में हर साल जो करोड़ों रुपए चुकाते हैं, वह नगर निगम के पदाधिकारियों की लापरवाही से बर्बाद हो जा रहा है। विधि पोर्टल पर हाईकोर्ट ने सरकार से मांगी up to date status report. राज्य सरकार की ओर से अदालत में शपथ पत्र ससमय पर दाखिल नहीं होने से संबंधित मामले में कोर्ट के स्वतः संज्ञान की सुनवाई झारखंड हाईकोर्ट में मंगलवार को हुई। मामले में राज्य सरकार की ओर से अपर महाधिवक्ता आशुतोष आनंद ने कोर्ट को बताया कि अभी जो वर्तमान में विधि पोर्टल है वह पूर्णतः कारगर साबित नहीं हो रहा है। इसके लिए मुख्य सचिव ने राज्य सरकार के सभी विभागों के नोडल ऑफिसर के साथ बैठक भी की है। विभागों का मानना है कि विधि पोर्टल को दुरुस्त करने की आवश्यकता है। इससे पहले सरकार की ओर से शपथ पत्र दाखिल कर बताया गया था कि शिक्षा विभाग में आईएलएमएस सॉफ्टवेयर कार्यान्वित है, अतः विधि पोर्टल को आईएलएमएस के साथ एकीकृत करने की कोशिश की जा रही है। विधि पोर्टल और आईएलएमएस को एकीकृत करने के बाद इसे राज्य सरकार के सभी विभागों में लागू करने का प्रयास किया जाएगा। कोर्ट ने मामले की अगली सुनवाई जनवरी 2024 में निर्धारित की है। हाई कोर्ट ने इसके साथ ही राज्य सरकार से मामले में विधि पोर्टल की अपडेट स्टेटस रिपोर्ट भी मांगी है। मामले की सुनवाई हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा की अध्यक्षता वाली खंडपीठ में की गई।
झारखंड की और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ हमारे चैनल NEWS JHARKHAND पर। चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार।